आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन जो है national health mission jharkhand में आई हुई है, राइट। और इसमें हम लोग सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे। और यदि आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको एवरीडे government job से रिलेटेड नोटिफिकेशंस मिलते रहे, राइट। तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे वैकेंसीज। तो इसमें जो है यहाँ पे 1141 वैकेंसीज हैं जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है, राइट। और ये वैकेंसी जो है state level, district level and block level पे वैकेंसी आई हुई है, राइट। और यहाँ पे जो है काफ़ी सारे आपका जो है यहाँ पे प्रोफाइल होंगे, राइट। और डिफरेंट डिफरेंट प्रोफाइल में डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसीज हैं। जैसे यहाँ पे आयुष मेडिकल ऑफिसर के लिए देखें तो इसमें जो है क्वालिफिकेशन आपका बी ए एम एस या फिर जी ए एम एस होना चाहिए कोई भी यूनिवर्सिटी से, राइट। और इसमें जो है वैकेंसी की बात करें तो 270 वैकेंसीज हैं। और सैलरी की बात करें तो यहाँ पे 23,100 पर मंथ की सैलरी होगी स्टार्टिंग, राइट। और इसी तरह यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सारे प्रोफाइल हैं। और मैं एक और प्रोफाइल आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे पंचकर्मा आयुष एमओ मेल के लिए देखें तो इसमें जो है बी ए एम एस होना चाहिए, साथ में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा होना चाहिए पंचकर्मा में, राइट। और इसमें 1 वैकेंसीज हैं। और सैलरी की बात करें तो 40,000 पर मंथ की सैलरी होगी, राइट। और इसी तरह यहाँ पे एक और प्रोफाइल यदि हम लोग देखें डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर के लिए, तो इसमें जो है 2 ईयर का पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए, राइट, या फिर आपका डिप्लोमा होना चाहिए मैनेजमेंट में। और साथ में जो है यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स या फिर रूरल मैनेजमेंट या फिर masters degree in social work या फिर पब्लिक हेल्थ या फिर सोशल साइंस से, राइट। और यहाँ पे जो है टोटल 4 वैकेंसीज हैं। सैलरी की बात करें तो 50,971 रुपीज़ पर मंथ की होगी, राइट। और इसी तरह यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी सारे प्रोफाइल हैं। जैसे यहाँ पे हम लोग ब्लॉक अकाउंट्स मैनेजर के लिए देखें तो इसमें जो है inter C A, inter I C W A या फिर बी कॉम होना चाहिए, साथ में 3 ईयर का जो है यहाँ पे पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना चाहिए in the relevant field, right. और इसमें जो है 18 वैकेंसीज हैं। और सैलरी की बात करें तो 20,085 रुपीज़ पर मंथ की होगी, राइट। तो इसी तरह यहाँ पे काफ़ी सारे प्रोफाइल हैं, आप इसको अच्छे से चेकआउट कर लेना। और यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं और सारी चीज़ें। तो आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे प्रोफाइल हैं। और हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं आपका जो है तो यहाँ पे हम लोग देख लेंगे एज, राइट। तो यहाँ पे आयुष मेडिकल ऑफिसर को छोड़ के जितने भी प्रोफाइल हैं, राइट, सभी के लिए यहाँ पे एज जो है जनरल के लिए thirty five, E W S के लिए thirty five, O B C के लिए थर्टी सेवन, मेल अनरिजर्व के लिए थर्टी एट और एस सी एस टी के लिए फोर्टी ईयर रखा गया है एज, राइट। और यहाँ पे मेडिकल ऑफिसर के लिए देखें, आयुष मेडिकल ऑफिसर के लिए, तो इसमें जो है जनरल के लिए forty five, E W S के लिए फोर्टी फाइव, ओ बी सी के लिए फोर्टी सेवन, मेल अनरिजर्व के लिए फोर्टी एट और एस सी एस टी के लिए फिफ्टी ईयर रखा गया है एज, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे फॉर्म फिल करना कैसे है। तो फॉर्म फिल करने के लिए आपको जो है इस वेबसाइट पे जाना होगा। इस वेबसाइट पे जाके आपको ऑनलाइन फॉर्म को फिल करना है, राइट। और यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है फॉर्म फिल करने में तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको सजेस्ट करूँगा। और आपको जो है यहाँ पे ट्वेंटी थ्री फरवरी से फोर्टीन मार्च तक फॉर्म फिल करना है, राइट। और यहाँ पे आपको जो है डॉक्यूमेंट क्या-क्या देने होंगे फॉर्म फिल करने वक्त, तो यहाँ पे दिया हुआ जैसे profile image, candidate signature image, tenth marksheet, twelfth marksheet, essential qualification documents, essential experience document, right, या और यहाँ पे जो है डोमिसाइल सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट यदि रिक्वायर्ड है तो, राइट, पीएच सर्टिफिकेट यदि रिक्वायर्ड है तो आपको देना है, एंड रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, राइट। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है डॉक्यूमेंट में देना है, राइट, स्कैन करके अपलोड करना होगा। और क्वेश्चन जो यहाँ पे एमसीक्यू का क्वेश्चन आएगा, राइट, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पे होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे और पेपर आपका जो है रांची में कंडक्ट कराया जाएगा, राइट। और यहाँ पे हम लोग देख लेंगे सिलेबस आपका जो है tenth, tenth technical, twelfth, twelfth technical, graduate and graduate technical के लिए, राइट। तो इसमें जो है पार्ट ए में आपका लैंग्वेज नॉलेज और यहाँ पे हिंदी एंड इंग्लिश होगा, ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे, राइट, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। और पार्ट बी में reasoning, reasoning sorry regional language आएगा, राइट, इससे ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे एमसीक्यू टाइप्स का। और यहाँ पे पार्ट सी में टेक्निकल या फिर डोमेन स्पेसिफिक क्वेश्चंस होगा, सिक्सटी क्वेश्चंस होंगे एमसीक्यू टाइप्स का, राइट। और अब यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है ग्रेजुएट लेवल का, पोस्ट ग्रेजुएट लेवल का, राइट। तो यहाँ पे पार्ट ए में आपका language, language knowledge and Hindi and English से क्वेश्चन जो है थर्टी क्वेश्चन होंगे, राइट। और यहाँ पे पार्ट बी में टेक्निकल या फिर डोमेन स्पेसिफिक से सेवेंटी क्वेश्चंस होंगे। और अब यहाँ पे हम लोग देख लेंगे आपका जो है क्वेश्चंस, जैसा मैंने बताया हंड्रेड एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, पर क्वेश्चंस आपको वन मार्क्स दिए जाएंगे, राइट। और इसमें कोई भी निगेटिव नंबर नहीं है, तो अच्छी बात है, राइट। और, और देख लेते हैं इसमें तो और इस नोटिफिकेशन में कुछ नहीं है, राइट। और यदि आपको इस नोटिफिकेशन में कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको सजेस्ट करूँगा, राइट। और, और आप मेरे Telegram channel से भी जुड़ सकते हो, वहाँ पे आपको काफ़ी सारे डाउट्स क्लियर कराया जाएगा और नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग जो है सारे डाउट्स आपके क्लियर वहाँ पे कराए जाएंगे, राइट। तो आप जो है Telegram channel पे भी जुड़ सकते हो, राइट। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you for watching this video.